हलो बडीज, ग्यान बाबा सीरीज में आप सभी का स्वागत है आज हम बाबा का फंडा में याद करने वाले हैं कमपाउंड एपिथीलियम के एक्जांपिल को कमपाउंड एपिथीलियम उसे कहते हैं जहाँ पर सिल्की एक से ज़ादा लेयर पाई जाती हैं इसे multi-layered epithelium भी कहते हैं NCRT में compound epithelium के 4 example दिये गए हैं कैसे याद रखेंगे इसका बहुत आसान सा mnemonic मैंने पनाया है देखते हैं ज़र इसको इसका जो mnemonic है that is cigarette dim ये इसका mnemonic cigarette dim जो लोग cigarette पीते हैं तो आपने देखा कि cigarette पीने के बाद जो last वाला कुछ part बच जाता है जो last वाला part बच जाते हैं उसे dimp कहते हैं तो cigarette dimp में वो सारी चीज़े आ जाएंगी जो हम याद करना चाहरे हैं देखो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं cigarette के बारे में cigarette में जो C आ रहा है बटा ये C हो जाएगा C for compound epithelium हम याद कर रहे हैं compound epithelium यानि multi-layered epithelium के example हम याद कर रहे हैं कि अभी जो dimp लिखा हुब है इसको देख लीजिए इसको ऐसे लिए लेते हैं डी आई एम पी डिम सिगरेट डिम कि अभी जो डी हो जाएगा डी की अगर हम बात करें यहाँ पर डी का मतलब हो जाएगा compound epithelium पाई जाती ड्राइ सर्फेस ऑप इसकिन यह हमारी इसकिन की ड्राइ सर्फेस में पाई जाती है आई से क्या हो जाएगा इनर लाइनिंग ऑफ इनर लाइनिंग ऑफ ड्रक्ट ऑफ सलाइवरी ग्लैंड जो सलाइवा सिक्रेट करते हैं उनकी जो इनर लाइनिंग होती है ड्रक्ट की उनमें compound epithelium आपको मिलेगी M का मतलब हो जाएगा moist surface of buccal cavity moist surface of buccal cavity buccal cavity वो पार्ट है जहां पर हम food को masticate करते हैं जहां पर हमारे तीथो टंग है और सलाइवा की वज़े से moist रहती है तो surface of buccal cavity में compound epithelium है and P for the pancreatic duct ये चार example NCRT में बट आपको दिये गए जो याद करना बहुत कठिन होता है लेकिन अब आपके लिए बहुत आसान होगा क्योंकि आपको मिल गया है cigarette dimp और इस से compound epithelium और उसके चार example आपको बहुत आसानी से आद हो जाएंगी तो कैसा लगा बाबजी का फंडा ज़रूर बताईएगा चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें वीडियो को लाइक और सेर करना बिलकुल भी न भूलें अगली वीडियो में मैं आपके लओंगे एक दम नया फंडा जो की होगा जवर्दस्ट, जानदार और सांदार मैं हूँ डॉक्टर हरियोम गंगवार चैनल